नमस्कार, जय हिंद। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का। मैं हूं आपका दोस्त कवि आदि गणेश। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। रसखान कविकुल की सीरीज में आज हम अध्ययन करेंगे रसखान जी का। इनके विषय से सम, इनके विषय में कई चीज़ें हैं जो परीक्षा में बार बार पूछी जाती रही है। तमाम जीवन परिचय को देखेंगे, रचनाओं को देखेंगे, इनके प्रमुख जो दोहे हैं कृष्ण भक्ति से संबंधित उनको देखेंगे, किन किन विद्वानों ने रसखान के के बारे में क्या कुछ कहा है वो सारी चीज़ें देखेंगे। अगर आपको ये मेरी सीरीज अच्छी लग रही तो लाइक शेयर किया करें आप ज़रूर, सब्सक्राइब कर लें पहली बार देखने वाले। प्रारंभ करते हैं रसखान साहब को। दो दिन से वीडियो नहीं अपलोड हुआ, आंधी बारिश तूफान की वजह से जो नेट सेवा है वो बाधित हो गई थी साथियों थोड़ी सी। रसखान जन्म 1548 में होता है। रसखान का जन्म कब होता है? 1548 में होता है। असली नाम सैयद इब्राहिम है जो था इनका, जो कि दिल्ली के रहने वाले थे। तो भैया रसखान साहब का असली नाम आपसे पूछ लिया जाए तो क्या बताओगे? सैयद इब्राहिम बताओगे। जन्म पूछ ले तो विवादास्पद है, लेकिन ज़्यादातर विद्वान 1548 में जन्म होता है इस बात पर एग्री होते हैं, और मृत्यु 1628 के लगभग मानी जाती है। चलिए गुरु की बात आ जाए तो गुरु इनके थे कौन? गोस्वामी विट्ठल दास जी। अब ये गुरु बने कैसे? इनकी कृष्ण भक्ति को देखकर, रसखान साहब की जो कृष्ण भक्ति है इसको देखकर ये प्रभावित होते हैं और गोस्वामी विट्ठल दास जी ने इन्हें अपना क्या बना लिया, शिष्य है जो बना लेते हैं। और शिष्य बनाकर वल्लभ संप्रदाय के अंतर्गत पुष्टि मार्ग में है जो दीक्षित करते हैं। तो किस संप्रदाय के अंदर दीक्षा मिलती है इनको? वल्लभ संप्रदाय के अंदर, और वो भी पुष्टि मार्ग की दीक्षा जो प्रदान करते हैं कौन? गोस्वामी विट्ठल दास जी। और गोस्वामी विट्ठल दास जी इनके क्या होते हैं? गुरु होते हैं साहब। यहाँ तक बात क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। जब जैसे ही इन्होंने वैष्णव धर्म में दीक्षा ली, वैसे ही इनका जो लौकिक प्रेम था वो लौकिक प्रेम कहाँ बदल गया? अलौकिक प्रेम में है जो बदल जाता है। तो वैष्णव धर्म की दीक्षा लेने के बाद ही तुरंत ही इनका लौकिक प्रेम रसखान साहब का अलौकिक प्रेम है जो बदल जाता है। और इनका अधिकांश जीवन ब्रजभूमि पर है जो व्यतीत होता है। अधिकांश जीवन रसखान जी का कहाँ पर होता है? ब्रज भूमि के ऊपर यह जो व्यतीत होता है साहब। और भगवान कृष्ण के प्रति, भगवान श्री कृष्ण के प्रति, मनमोहन के प्रति इनका अलौकिक प्रेम इन्हें उनका क्या है, अनन्य भक्त <coughs> है जो बनाता है साहब।
सोलह सौ चौदह ईस्वी इनके अंतिम काव्य कृति कौन सी? प्रेम वाटिका। सोलह सौ चौदह ईस्वी में जो इनकी अंतिम काव्य कृति है प्रेम वाटिका, उसका उल्लेख मिलता है। और इसी के कुछ सालों बाद यानी कि सोलह सौ अट्ठाईस में इनकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है वृंदावन में साहब। ये इनका थोड़ा सा जीवन परिचय था। रचनाओं की तरफ बढ़ते हैं। तीन चार रचनाओं का जिक्र होता है विशेष रूप से। पहली रचना आती है इनकी सुजान रसखान। रसखान नाम जुड़ा क्या है? सुजान रसखान। एक सौ उनतालीस छंद वाले इस संग्रह में भक्ति और प्रेम विषय पर मुक्त काव्य है। जिक्र मिलता है एक सौ उनतालीस छंदों का और भक्ति और प्रेम विषय पर मुक्त काव्य देखने को मिलता है। और सुजान रसखान में अगर आपसे पूछ लिया जाए किन छंदों में, तो सुजान जो रसखान है इसमें कवित, दोहा, सोरठा और सवैये देखने को हमें मिलते हैं। विशेष तौर से सवैये देखने को मिलते हैं, कवित देखने को मिलते हैं, दोहा और सोरठा छंद भी देखने को मिलते हैं सुजान रसखान में। अगली इनकी रचना आती है प्रेम वाटिका। कौन सी? प्रेम वाटिका। तो इस रचना में प्रेम रस का पूर्ण परिपाक हुआ है। पच्चीस दोहे वाले इस रचना में, दोहे वाली इस रचना में त्यागमय और निष्काम स्वरूप का है जो काव्यात्मक वर्णन है प्रेम वाटिका में। एक रचना अष्टयाम मिलती है, एक दान लीला देखने को मिलती है। तो उस, आ, पहली रचना हो अष्टयाम हो गई, दान लीला हो गई, प्रेम वाटिका हो गई और सुजान रसखान हो गई। ठीक है, ये रचना है। भाषा शैली की अगर बात पूछ ली जाए आपसे रसखान के विषय में, देखिए मेरा प्रयास है कि नेट की तैयारी कर रहे हो आप या कॉलेज व्याख्याता, स्कूल व्याख्याता या ग्रेड सेकंड, कुछ इस तरीके से आपके सामने चीज़ें हैं जो प्रस्तुत की जाए, परोसी जाए कि आपको लगे कि नहीं वास्तव में कुछ यहाँ पर अच्छा मिल रहा है। भाषा शैली अगर पूछ ली जाए देखिए, और कहानी की तरह बिल्कुल फ्लो में मैं आपको चीज़ें बताने का प्रयास करता हूँ, चीज़ें याद रह जाए, रटनी ना पड़े। भाषा शैली सरल और सहज भाषा का स्वरूप देखने को मिलता है इनकी रचनाओं में। अधिकतम रचनाएं ब्रज भाषा में। अगर आपसे सीधा सीधा सवाल पूछ ले रसखान की ज़्यादातर रचनाएं किस में है, तो भैया क्या बताओगे? ब्रज के अंदर है जो बताओगे, क्योंकि ब्रज भाषा में इनकी अधिकतम रचनाएं देखने को मिलती है। और रसखान को रस की खान भी है जो कहा जाता है। सवाल आ जाए साहित्य के अंदर कि रस की खान, निम्न में से रस की खान किसे कहा जाता है? ये साहित्य में रस की खान किसके लिए संबोधित किया जाता है ये शब्द, तो वो रसखान के लिए है जो आता है। भाव विभोर कर देते हैं, आह्लादित कर देते हैं इनकी जो रचनाएं दोहे हैं। इनकी रचनाओं में दोहा, कवित, सवैया पर इनका क्या था? पूर्ण अधिकार था। साहित्य में स्थान की बात करें, यानी कि किन किन विद्वानों ने इनके विषय में साहित्य के साहित्य से जोड़ते हुए क्या क्या कहा है, तो डॉक्टर विजेंद्र स्नातक नाम के एक विद्वान हुए हैं। ये क्या कहते हैं? इनकी भक्ति, इनकी इनकी रसखान की। डॉक्टर विजेंद्र स्नातक कहते हैं कि इनकी भक्ति हृदय की मुक्त साधना है और श्रृंगार वर्णन भावुक हृदय की उन्मुक्त अभिव्यक्ति है।
भावुक हृदय की उन्मुक्त अभिव्यक्ति है। इनके काव्य इनके स्वच्छंद मन के है जो सहज उद्गार हैं। ये बात कहते हैं डॉक्टर विजेंद्र स्नातक। ठीक है जी। इनके काव्य में भावनाओं की जो तीव्रता है, वो गहनता है, जो तन्मयता है, इसको देखकर भारतेंदु जी ने कहा है, ये बात परीक्षा में बहुत बार पूछी गई है, अच्छे से बिठा लेना दिमाग में। भारतेंदु जी, भारतेंदु क्या कहते हैं रसखान के विषय में कि इन मुसलमान हरिजन पे, इन मुसलमान हरिजनन पे कौटिन हिंदू वारिये। ये बात कहते हैं भारतेंदु जी रसखान के विषय में, विशेष तौर से ध्यान में रख लीजिएगा। आगे रामचंद्र शुक्ल भी इनके विषय में कहते हैं कि इनकी भाषा यानी कि रसखान की जो भाषा है बहुत ही चलती, सरल और शब्दों के आडंबर से मुक्त होती थी। शुद्ध ब्रज भाषा का जो चलतापन और सफाई इनकी और घनानंद की रचनाओं में देखने को मिलता है वो अन्यत्र जो दुर्लभ है। ये रामचंद्र शुक्ल कहते हैं रसखान और यूं कहें कि घनानंद के विषय में। कुछ इनके प्रसिद्ध दोहे हैं, परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं, आप भी ध्यान में रखिए कि देखियो रूप अपार मोहन सुंदर श्याम को, वह ब्रज राजकुमार हिये जिये नयननी में बस्यो। मोहन छवि रसखान लखी अब दृग अपने नाही, और ऊंचे आबत धनुष से छूटे सर से जाही। बंक बिलोचन हंसिनी मोरी मधुर बेन रसखानी, मिले रसिक रसराज दो हरक हिये रसखानी। और पंक्तियां हैं कि प्रीतम नंद किशोर जा दिन ते नैननी लग्यो, और मन पावन चित चोर पत्रक ओट नहीं सही सको। तो ये थे कविकुल सीरीज के अंदर आज हम देखे रसखान महोदय को। अच्छा लगा तो लाइक कर दें, सभी दोस्तों को साझा कर दें, शेयर कर दें। पहली बार जो भी बंधु देख रहा है चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अपनी application Navsrijan classes play store से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा। वहाँ पर अपना सुपर हंड्रेड का हिंदी का 1st ग्रेड का बैच चल रहा है, सीमित सीटें हैं। जो भी छात्र स-, अ, साथी जुड़ना चाहता है कोर्स ज्वाइन करें और अपनी तैयारी को और बेहतर बनाएं। फिर मिलता है।